नमस्कार। तो सबसे पहले वेलकम और मेरा ऑपरेशन हो गया है तो आप देख सकते हैं। कल यानी कि अट्ठारह तारीख को, वैसे परसों हो गया, नहीं कल शाम को ही आया ना, आज तो अभी क्या वार हो गया है, वीरवार, शुक्रवार। तो देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट आया है NMC की वेबसाइट पे, यूक्रेन और चाइना के बच्चे जो वापस जाने वाले थे, और हम जानते हैं कि बहुत ज़्यादा ट्रांसफ़र की बात चल रही है, तो ये एक डाला गया है तीन पेज का, और इसको मैंने खोला है। तो मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ, कभी भी कुछ ऐसी बात हो ना सब स्टूडेंट से, हमेशा NMC की वेबसाइट पे जाइए, यहाँ लिखा होता है आपको कौन सा कंसल्टेंट क्या चीज़ें फॉरवर्ड कर रहा है, उस ट्रैप में मत फंसिए, ठीक है। अब आते हैं जी ये है क्या, और ध्यान से समझिए, सीखिए आपके कंसल्टेंट क्या बोलते हैं। देखिए हर एक का अपना मोटिव होता है, हम सभी जानते हैं। GKWorks और विवेक गुप्ता सिर्फ और सिर्फ सच बोलते हैं, अपने बिजनेस के बारे में नहीं सोचते। बिजनेस भगवान की दया से बहुत है हमारे पास। तो ये क्या है, आइए तीन पेज का, जैसा मैंने कहा, मैंने ये क्लिक करा है और ये क्लिक करके चाहे आपके सामने क्लिक कर देता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो ना कि मतलब दुनिया में ऐसा चलता है कि ये भी लोग फर्जी वा, वाला शेयर कर देते हैं आपस में। समहाउ ये अभी, अच्छा सॉरी, यहाँ से होगा ना, तो आपके सामने मैंने डाउनलोड का बटन दबाया, ये खुला और इसी को खोलता हूँ, राइट, सेम पेज खुल गया, ठीक। Who is covered under the provision of screening test, ये नया रेगुलेशन लाया गया है। Those foreign medical whose classes were started prior to publication of 18 नवंबर, क्योंकि जैसा कि आप जानते ही हैं ये काफी बड़ा जो नोटि, Notice आया था ना 18 नवंबर 2021 को, जो हम मेरे पुराने वीडियो में मैं शेयर कर चुका हूँ कि 2022 से जब इस डेट के बाद जो भी बच्चा बाहर पढ़ने जा रहा है उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना है। वो Notice भी वैसे आप चाहेंगे तो इस ही वेबसाइट पे आपको 18 नवंबर 2021 की डेट पे मिलेगा। तो अगर आप पीछे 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 जाएंगे 21 तक पहुंचेंगे तो वो जो फेमस वाला Notice था वो तेईस नवंबर को नोटिफाई हुआ था। तो यहाँ पर कहीं था वो कि बाहर जाने की जो एलिजिबिलिटी है, ये foreign medical graduate licence regulation, देखिए ये वो डेट था जो कि उस दिन आया था। आप कहो तो ये भी खोल के बैठ जाता हूँ, इसको बाद में देख लेंगे, ठीक है। लेकिन अब वापस इसी पे आते हैं, ज़्यादा वो ना हो। Who are covered under the provision of this regulation, जिनकी class have been started after the this, समझे आप। तो ये जो लास्ट ईयर आया था foreign medical graduate licence regulation, ये हमने अभी खोला, ये खोला ना, और हमने ये देखा भी था यहाँ पर Foreign medical graduate licence regulation 2021, यही था नाम और यही ये डॉक्यूमेंट था, ये वाला, ठीक है ना। तो ये डॉक्यूमेंट लागू होता है जो लोग 18 नवंबर 2021 के बाद गए। और हम सभी जानते हैं फिलीपींस को लेकर कंफ्यूजन है इस रूल में भी, क्योंकि वो फिलीपींस का जो बीएस का चक्कर था जिसको पहले एनएमसी ने मेडिकल का पार्ट मानने से मना कर दिया और उसके लिए अलग से बातचीत चल रही है। अब देखिए, date of offer letter, invitation letter, admission letter will not be considered to decide the applicability of FMG regulation 2021। तो वो कहते हैं date of letter will not be consider, तो क्या किया जाएगा वो देखते हैं, ठीक है। To whom is NMC public notice legal applicable? It is applicable to Indian students who were in their last year of undergraduate medicine but have to leave their foreign medical institute due to COVID, Ukraine war and return to India and have subsequently completed their studies and granted certificate of completion by this. ये तीसरा आया था जो 28 जुलाई को आया था, तो फिर से बार-बार आ रही है। ये जो था ये बिल्कुल डिफरेंट था और ये 28 जुलाई के आसपास लाया गया था कि जो लोग लास्ट ईयर में थे उनके साथ क्या होगा। तो हर रेगुलेशन अलग है, हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सो 28 जुलाई को जो आया था वो ये था। अगर आप चाहें तो मैं ये भी खोल लेता हूँ। ये आया था कि जो लास्ट ईयर में थे, देखिए क्योंकि वो वापस भी नहीं जाएँगे ना, उन्होंने बोला था कि जो लास्ट ईयर में थे जिनकी पढ़ाई खत्म हो चुकी है, तो उनको ये बोला कि जो लास्ट ईयर में पढ़ रहे थे सबसे उनकी पढ़ाई खत्म हो गई है और उनको मिल गया है, उनको ये है कि आपको वापस जाने की जरूरत नहीं, आप एफएमजी एग्जाम में बैठ सकते हो। और सच पीरियड ऑफ 2 इयर्स तो उनसे बोला गया कि आप सीधा एफएमजी में बैठ जाओ। ये, ये रूल आया था किसके लिए, जो लास्ट ईयर ऑफ यूक्रेन और चाइना में थे, ठीक है ना। तो दोनों के लिए लागू किया गया था और वैसे सबके लिए था ये, इसमें इन्होंने एक रूल नहीं बताया था, यूक्रेन वॉर, कोविड, जिसके चक्कर में लोग वापस खत्म। अब आ जाओ वापस इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है, whether the foreign medical graduates who have completed their medical qualification during the last year and granted certificate of completion of course by the respective institute and already qualified are also required to undergo compulsory? Yes. In order to make up for the clinical training which could not be physically attended by during the undergrad medical course in the foreign institute, हमें 2 साल करनी पड़ेगी। What has instead of June, वो क्योंकि ये जो रूल आया था, ये जो Notice आया था, ये जून के लिए था। अब कोई पूछ रहा है जुलाई में हुआ तो क्या करेंगे?
बिफोर जून। अब ये कहते हैं कि अगर जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने रिलैक्सेशन दिया था वो ओनली उन बच्चों को दिया था जो last year of undergrad medical course में थे, अपना college छोड़ना पड़ा due to Covid Russia and return to India and have subsequently completed granted certificate of completion by 30 June. That means ये 31 जुलाई तक लागू नहीं है। तो जो लोग भी लास्ट ईयर में थे वो प्लीज़ अपने कॉलेजेस वगैरह में पुश कीजिए कि वो जून तक में ही आपकी डिग्री कंप्लीट हो। अगर जुलाई में कंप्लीट हो रही है तो बहुत दिक्कत है और शायद आपको वापस जाके फिर काम करना पड़ेगा। ठीक है जी। अब आ गया important, can Ukraine return foreign medical students transfer to other colleges? As regard foreign, there is no clause regarding transfer in regulation. As such, there are no restrictions on transfer so long as other criteria laid down in जो स्क्रीनिंग टेस्ट रेगुलेशन 2002 था उस पर लागू हो। Any foreign medical whose classes were started after 18 November and cover should verify her undergrad course in accordance with regulation 4 of this. However, the entire course training internship clerkship should be done in the same foreign medical institute throughout the course of study and no part training shall be done from other institute. Hence, transfer is not allowed. तो ये स्पेसिफिक केस हो गया कि अगर 18 नवंबर 2021 के बाद अगर आप यूक्रेन गए थे, कोई गया ही नहीं होगा तब से तो वॉर चल रही है, लेकिन आप गए थे तो फिर तो आप गए, क्योंकि आपको यूक्रेन में पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि उस दिन के बाद ट्रांसफर अलाउड नहीं है, आपकी पढ़ाई जीरो से स्टार्ट होगी। Can transfer be taken from a 6 year course to a 5 year course? Any foreign medical student who is covered under this may change transfer his institute subject to fulfillment of that criteria. तो अगर क्रेडिट ट्रांसफर अलाउड हो रहे हैं तो 6 और 5 साल में उन्हें फर्क नहीं पड़ता। Is there any NOC required from National Medical Commission for, हमें कोई एनओसी नहीं चाहिए, ठीक है। अब 9, what should the student ensure before taking transfer? Very very important. Foreign medical students whose classes were started, बार बार कह दिया कि वो तो अब छोड़ ही दो। Prior to taking admission for whose classes were started after number are governed with provisions of FMG Act, ठीक है। They must complete the entire duration of course, training, internship, clerkship in the same foreign medical institute. तो 18 नवंबर 2021 के बाद जो भी एडमिशन ले रहा है, आप समझ लीजिए ट्रांसफर उसके लिए प्रैक्टिकली खत्म हो चुका है। आप नई कंट्री में जा रहे हो तो आप बेसिकली नया ही कोर्स अपना स्टार्ट कर रहे हो, आप ये मत सोचिएगा कि आपका वो कंटिन्यू हो रहा है। तो ये सोचकर आप बाहर जाइएगा। जो 18 नवंबर 2021 के बाद एडमिशन वाले बच्चे हैं किसी भी उसमें, ठीक है ना, तो 2022 के बाद प्रैक्टिकली ट्रांसफर खत्म हो गया है। और समझते हैं जो पुराने बच्चे हैं और खासकर यूक्रेन के बच्चे, प्रायर टू टेकिंग, और फिर से सेम रूल आ गया।
Respective professional regulatory body which is competent to grant license to practice medicine in the respective country in which medical degree is awarded grants registration to the foreign medical student and is par with the license to practice medical given to citizen of that country. जब भी आप ट्रांसफर लेने वाले हैं आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप उसी रूल को फॉलो कीजिए जो ये रूल था जो हमारे अठारह नवंबर के तो ये जो पॉइंट है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप इसको हिंदी में ऐसे समझिए, आप इंडिया में जब मेडिसिन ख़त्म करते हैं आपको एक लाइसेंस नंबर मिलता है, जैसे एम से रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं। वो पहले मिलता था बिना कोई पेपर दिए, अब हम नेक्स्ट क्लियर करेंगे फिर हमें वो नंबर मिलेगा। ऐसी हर कंट्री में कोई नंबर होता होगा। तो ये लोग कह रहे हैं कि जब आप बाहर पढ़ने जाते हो, लेट्स आप रशिया गए तो वापस आके आपको वो नंबर लेकर आना, that means you are practically Russia में अपना क्लिनिक खोल के प्रैक्टिस कर सकते हो, उज्बेकिस्तान में, फिलीपींस में, चाइना में। अगर आप वो नहीं कर सकते तो आप उस कंट्री में जाइए नहीं, पहले या बाद दोनों सेम की बात है, ठीक है ना जी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप फॉलो कीजिए। Is the mobility program offered by Ukraine approved by NMC? ये पता नहीं कौन सा प्रोग्राम है। Can you return? No, clearly आ गया ना, तब से बातें चल रही थी हमारी कि यूक्रेन के बच्चे को इंडिया में एडमिशन मिलेगा। आप मेरा वीडियो देख लीजिए जो मैंने पब्लिश किया था तकरीबन ढाई महीने पहले कि ये सब पॉलिटिक्स है, सब न्यूज़ है, कोई यूक्रेन के बच्चे को इंडिया में अकोमोडेट नहीं किया जाएगा। देखिए हम इंडिया के बहुत बड़े कंसल्टेंट है कि सीट कितनी मारा मारी है, तो यूक्रेन के बच्चों को कैसे मिल जाएगी सीट? ये हम सब जानते हैं कि एनएमसी ने लिस्ट हटा दी है इंस्टीट्यूट्स की, और जो भी बच्चा बाहर जा रहा है आप नीट क्वालिफाई करके जाइए, वापस आके नेक्स्ट दीजिए। इन सब पांचों चीज को फॉलो कीजिए। चौवन महीने का कोर्स हो, बारह महीने की इंटर्नशिप हो, इंग्लिश मीडियम हो, मैंडेटरी सब्जेक्ट हो जो कि इसमें लिखे गए थे, ये सब लिखा हुआ था डिटेल। और यही पॉइंट इसका भी सबसे इंपॉर्टेंट है, ये बार बार इन्हीं फैक्टर को बोलते हैं, ये एक्सप्लेन करके लिखा हुआ था, ये समरी में हो गया। और ये जो पॉइंट है ये बार बार वही है कि आपको उस देश में प्रैक्टिस करने की इजाज़त हो। Are online classes of foreign medical student return from Ukraine valid? If so, for FMG studying in which year? Foreign medical students are allowed to undergo online classes of theory subject only, which man, which mandatorily be supplemented by offline practical and clinical training done in medical university. A certificate issued by foreign medical university for successful completion of online practical is required. So, समझ गया, foreign medical students are allowed to undergo offline classes of theory only, which should mandatory be supplemented by offline practical and clinical training done by medical affiliate hospital during MBBS course. A certificate issued by foreign medical university for successful completion of online practical training is required. तो जी थ्योरी तो वैलिड है पर प्रैक्टिकल तो आपको करने पड़ेंगे।
Foreign medical students are required to undergo internship of 12 months in the same institute. In addition, who are undergo supervised internship in India for minimum of 12 months. फिर से आ गया 24 महीने। Which documents among admission letter, invitation letter, passport stamp and transcript will NMC consider before allowing medical student to sit? Draft of next examination is under consideration and will be placed. That means कि अभी हमें कुछ नहीं पता कि हम क्या लेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जो इन्होंने पॉइंट डाला है, क्योंकि कई बार ऐसे होता है ना कि भाई हमारा ऑफर लेटर था अक्टूबर 2021 का, लेकिन हमने ट्रैवल करा मई में, तो ऐसा क्यों करा? अनलेस अनटिल आपकी जो ऑनलाइन क्लासेस थी वो प्योर थ्योरी की थी और वो अलाउड थी पढ़ना। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। और आप फिर से देखिए, जहाँ तक जो यूक्रेन के बच्चे आए हैं वापस, जो हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि मैं दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर लूँ, तो इन्होंने बहुत क्लियरली बोला है कि जो उससे पहले आए हैं उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, जिनकी 18 नवंबर बाद में क्लासेस स्टार्ट हुई हैं शुरू से, उनके लिए खाली ये रूल लागू हैं। ठीक है। सो प्री 18 नवंबर जो कि यूक्रेन के समय second year, third year, fourth year के बच्चे हैं, वो कहीं भी जा सकते हैं, जो पुराने ट्रांसफर के रूल थे 2002 वाले, और उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और डेफिनेटली इंडिया में पढ़नी पढ़ने वाले क्लियर हो गया है, उनको मना किया जा रहा है कि ऑनलाइन मत पीजिए, आपको तुरंत जाके ऑफलाइन स्टडीज करनी है। तो जो पुराने बच्चे हैं वो जा सकते हैं। और ठीक है, सो ये है जो सारा का सारा फैक्ट आपको बताएगा यूक्रेन ट्रांसफर के बच्चे। तो जो बच्चे यूक्रेन में 18 नवंबर 2021 के बाद गए, जो शायद बहुत ही कम गए होंगे, उन्हें तो वहीं पढ़ाई पूरी करनी पड़ेगी। पर जो उससे पहले गए थे, जो इस समय second year, third year, fourth year में थे, वो बिल्कुल दूसरी कंट्रीज में जा सकते हैं, ट्रांसफर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। एज पर एनएमसी आप डिग्री पूरी करके आइए और आप अपने एग्जाम में बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। किसी भी कंट्री में जाइए, चाहे तो यूक्रेन वापस जाइए, चाहे किसी भी कंट्री में जाइए, इन्हें कोई दिक्कत नहीं है। जो लास्ट ईयर में थे, जिनकी जून में पढ़ाई खत्म हो गई है, उनको मिल चुका है एग्जाम्पशन जो ये लिखा गया है, तो जो ये रूल आया था, तो लेकिन वो रूल उन्हीं के लिए जो 30 जून से पहले ख़त्म किया है। तो जिनका नहीं हुआ ख़त्म, वो अपने कॉलेज में रिक्वेस्ट कीजिए कि जुलाई नहीं जून तक मुझे सर्टिफिकेट दे दिया जाए। और 18 नवंबर 2021 के बाद तो जो सकती है वो है। तो जितने भी पुराने बच्चे हैं वो अपना काम कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एज पर दिस फैक्ट्स पुराने बच्चे कहीं भी जाके किसी भी कंट्री में ट्रांसफर ले लीजिए एज पर योर चॉइस, कोई रूल नहीं है कि आपको यूक्रेन ही जाना है। 18 नवंबर 2021 से पहले जो स्क्रीनिंग टेस्ट रेगुलेशन 2002 था एफएमजी का, सिर्फ वो लागू होगा, ठीक है। तो ये था आपके लिए। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। और हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो <clears throat> nine six four three three six two three two zero पे कॉन्टैक्ट कीजिए। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो, बाय बाय।